So hello and welcome everyone to our YouTube channel Formula Machine. तो कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। तो पिछले वीडियो में हमने iit guwahati के micro credit program के बारे में देखा था, बट वहां आप लोगों के बहुत ज़्यादा डाउट्स आ रहे थे इस प्रोग्राम के रिगार्डिंग। तो हमने सोचा कि हम एक अलग सी वीडियो स्पेशल बना के आपके सारे डाउट्स इस प्रोग्राम के रिगार्डिंग क्लियर कर देते हैं। तो इस वीडियो में हम इस प्रोग्राम के रिगार्डिंग सारे डाउट्स देखने वाले हैं, क्वेश्चंस और उनके हम आंसर्स देखेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने कुछ क्वेश्चंस उठाए हैं कमेंट सेक्शन से, उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे डीएम किया था, वहां से भी मैंने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस उठाए हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। तो फर्स्ट क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने पूछा था, क्लासेस will be online और ऑफलाइन। तो क्लासेस यहाँ पे आपकी ऑनलाइन होने वाली हैं। iit guwahati का आपको जो micro credit program है इसमें आपकी क्लासेस ऑनलाइन होंगी। ऑनलाइन में भी आपकी लाइव क्लासेस होंगी और आपकी कुछ क्लासेस रिकॉर्डेड होंगी। तो लाइव आपकी क्लासेस, डाउट सेशन जो आपके होंगे वो आपके लाइव होंगे और रिकॉर्डेड क्लासेस आपकी जो नॉर्मल क्लासेस होती हैं वो आपकी रिकॉर्डेड फॉर्म में आएंगी। तो I think आपको ये वाला डाउट पूरा क्लियर हो गया होगा। क्लासेस आपकी ऑनलाइन होने वाली है, ऑनलाइन में भी आपकी लाइव क्लासेस और रिकॉर्डेड क्लासेस दोनों होने वाली हैं। ओके, तो चलिए अपने सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भैया what about scholarships? तो यहाँ पे मैं सिंपली बता दूं, यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड नहीं होती हैं, बट यहाँ पे एक आपके लिए गुड न्यूज़ है जो मैं आपको यहाँ पे पहले दिखा देता हूँ। फर्स्टली मैं आपको चीज दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे no cost EMI option starting from 8,000 per month for 24 months. तो जो स्टूडेंट्स, मतलब जिन स्टूडेंट्स की फैमिली इनकम थोड़ी सी लेस है या फिर फैमिली बैकग्राउंड थोड़ा सा कमजोर है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन होने वाला है। नो कॉस्ट EMI options आपके 8,000 पर मंथ से स्टार्ट हो रहे हैं, तो आप 24 मंथ्स के लिए EMI एक अपनी करा सकते हैं जिसमें आप 8,000 पर मंथ रुपीज दे सकते हैं। तो ये भी आपका एक तरह का स्कॉलरशिप ही हो गया, जिसमें आपके पैसे तो कम नहीं हो रहे हैं, बट आपकी फीस थोड़ी थोड़ी करके आप जमा कर सकते हैं इंस्टॉलमेंट में, कह सकते हैं कि इंस्टॉलमेंट में आप अपनी फीस जमा कर सकते हैं। तो यहाँ पे यही चीज़ आई है कि आपको स्कॉलरशिप तो यहाँ पे प्रोवाइड नहीं हो रही है, बट यहाँ पे आपको एक अलग से इंस्टॉलमेंट में आपको फीस देने की एक, मतलब अलग से आपको एक सुविधा मिल रही है कि आप अलग से आप इंस्टॉलमेंट में अपनी फीस जमा कर सकते हैं। तो I think आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अगर आपको ये चीज़ पता नहीं थी तो शायद अब आपको ये चीज़ पता चल गई होगी। ओके, तो आइए हम आगे देख लेते हैं अपने थर्ड डाउट पे। क्या इस कोर्स के बाद जॉब मिल जाएगी? तो यहाँ पे वो जॉब की एश्योरेंस तो देते हैं iit guwahati और मसाई स्कूल वाले जॉब की एश्योरेंस तो आपको देते हैं, बट यहाँ पे भी उन्होंने कुछ कंडीशंस रखे हैं। तो आइए मैं कंडीशंस भी आपको दिखा देता हूँ एक बार। यहाँ पे जॉब के लिए भी उन्होंने कुछ कंडीशंस रख ली हैं पहले से ही, तो इस वाले में है शायद।
तो यहाँ पे ये देख लीजिए, जॉब एश्योरेंस तो ये दे रहे हैं, बट यहाँ पे इन्होंने कुछ कंडीशंस रखी है। मैं एक बार आपको कंडीशंस भी पढ़ के समझा देता हूँ। Eligibility for micro credit program in CSC job assurance के लिए आपको पहले तीनों सेमेस्टर्स अपने कंप्लीट करने होंगे, तीनों सेमेस्टर्स के अपने असाइनमेंट्स और अपने तीनों सेमेस्टर के प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने होंगे। पहली एलिजिबिलिटी तो आपकी ये है। Then उसके बाद आपके 70% के ऊपर मार्क्स होने चाहिए। तीनों सेमेस्टर जैसे ही आप पास करते हैं तो आपके तीनों सेमेस्टर के जो एवरेज होंगे वो 70% के ऊपर होने चाहिए, तभी आपको यहाँ पे जॉब एश्योरेंस मिलेगी, वरना यहाँ पे आपको ये जॉब एश्योरेंस प्रोवाइड नहीं करने वाले हैं। ओके, तो I think आपको ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी। अब बस ये बड़ी सी हेडिंग जॉब एश्योरेंस मत देखिएगा, बट इसकी यहाँ पे एक छोटी सी लाइन एलिजिबिलिटी भी एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ओके, तो I think ये चीज़ भी आपको क्लियर हो गई होगी। तो आइए चलिए हम आगे देख लेते हैं। आगे हम देख लेते हैं what is the duration of this program. तो इस प्रोग्राम की ड्यूरेशन आपकी 1 ईयर्स की है। I think ये चीज़ तो सबको क्लियर होगी। प्रोग्राम की ड्यूरेशन आपकी 1 ईयर्स की है। ओके, ये आपका एक माइनर डिग्री का प्रोग्राम होने वाला है। ओके, तो I think ये फोर्थ हमारा डाउट भी क्लियर हो गया कि आपके इस प्रोग्राम की ड्यूरेशन 1 ईयर्स की होने वाली है। What is the total fees of this program? Total fees आपकी 1,95,000 इस प्रोग्राम की टोटल फीस है, जिसमें कि आपको EMI की भी अलग से सुविधा मिल रही है। EMI आप अगर सबमिट मतलब EMI अगर आप इंस्टॉलमेंट में पे करना चाहते हैं तो आप 8,000 पर मंथ 24 मंथ्स के लिए पे कर सकते हैं। तो अगर आपकी फैमिली इनकम थोड़ी सी लेस है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, अगर आपकी फैमिली इनकम थोड़ी भी कम है या फिर आप वीकर बैकग्राउंड से आते हैं, then आपके लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होने वाली है। ओके, बट इसकी फीस 1 ईयर्स की 1,95,000 रुपीज है। I think आपको ये वाला डाउट भी क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट डाउट पे देख लेते हैं। Is there any refund policy if we didn't get any job? तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट डाउट होने वाला है कि भैया मैंने ये पूरी डिग्री तो कंप्लीट कर ली, मैंने फीस भी पे कर दी, मैंने अच्छे से पढ़ा भी, बट एट लास्ट मेरी जॉब नहीं लगी। तो आइए इस डाउट को मैं आपको सीधे ले जाके उस पोर्टल पे ही आंसर करता हूँ। इस डाउट का सीधा सा आंसर है, तो यहाँ पे आप देख लीजिए, मैं आपको साफ साफ दिखा देता हूँ। ये रहा आपका रिफंड पॉलिसी। तो यहाँ पे इन्होंने साफ साफ बताया, the refund policy is applicable only to candidates who are not placed within 90 days of graduation. To be eligible for this refund candidates must have above 70%। तो देखिए यहाँ पे आपको ये रिफंड देंगे, ये साफ साफ कह रहे हैं iit guwahati और मसाई स्कूल वाले, हम आपको रिफंड देंगे, बट कब देंगे? अगर आपकी 90 डेज के अंदर कंप्लीट करने के बाद अपनी ग्रेजुएशन, इसको वो ग्रेजुएशन कह रहे हैं, एक साल के अपने प्रोग्राम को वो ग्रेजुएशन कह रहे हैं, ग्रेजुएशन मतलब ग्रेजुएशन अपनी कंप्लीट करने के 90 डेज तक अगर आपको प्लेसमेंट नहीं मिली है, कोई कंपनीज आपको ऑफर नहीं आई है, तब आपको ये रिफंड दे देंगे। बट यहाँ पे एक और चीज इन्होंने लगा दी है, अगर आपके 70% के ऊपर मार्क्स आ रहे हैं Then ही ये आपको मतलब रिफंड देंगे, वरना नहीं देंगे। तो मैं एक बार आपको सही से समझा देता हूँ साफ साफ। अगर आपके 70% के ऊपर है, आपने पूरी डिग्री कंप्लीट कर ली है और आपको 90 डेज हो गए हैं ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हुए, तब भी आपकी प्लेसमेंट नहीं हुई है, तब आपको ये रिफंड देने वाले हैं, वरना ये आपको रिफंड नहीं देंगे। तो I think आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। यहाँ पे इन्होंने 3 कंडीशन रख दी है रिफंड के लिए कि 90 डेज कंप्लीट होने चाहिए, मतलब पहले आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ होना चाहिए, then आपके ग्रेजुएशन के 90 डेज कंप्लीट हो गए हों और आपके ग्रेजुएशन में 70% के ऊपर मार्क्स हों, तभी आपको ये रिफंड देंगे, वरना आपको ये रिफंड नहीं देने वाले हैं। और कुछ लोग पूछेंगे ग्रेजुएशन इसी एक साल की डिग्री को ये कह रहे हैं ग्रेजुएशन, ओके। तो I think आपको ये चीज़ क्लियर हो गई हो कि रिफंड आपको ये देंगे, बट आपके पास 3 ये क्राइटेरिया इन्होंने लगा दी है कि आप ये 3 क्राइटेरिया पहले फुलफिल करिए, then उसके बाद ही आपको ये देने वाले हैं रिफंड, ओके। तो आइए चलिए देख लेते हैं हम आगे। अब ये सारे हमारे डाउट्स तो क्लियर हो गए थे, आइए अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट डाउट है हमारा, भैया क्या हमारा कॉन्वोकेशन होगा? तो यस, आपका कॉन्वोकेशन iit guwahati में होगा, जैसे सेम आपके बीटेक स्टूडेंट्स का होता है वैसे ही सेम आपका भी कॉन्वोकेशन होने वाला है यहाँ पे। तो आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अगर आपको भी कॉन्वोकेशन का पार्ट होना है iit guwahati के, then आप यहाँ से हो सकते हैं। आप कैंपस को एक्सप्लोर कर सकते हैं, लाइब्रेरीज जा सकते हैं, then आप cultural fest, event, sports fest, सारे चीज में आप जा सकते हैं। आपका कॉन्वोकेशन भी सेम बीटेक स्टूडेंट जैसा ही होगा, ओके। तो ये डाउट भी I think आपको क्लियर हो गया होगा। सिलेबस ऑफ एंट्रेंस टेस्ट, तो बहुत लोगों के डाउट आ रहा था भैया सिलेबस क्या है एंट्रेंस टेस्ट का, हम अगर फॉर्म को फिल कर दे रहे हैं तो हम पढ़ाई क्या चीज़ की करें, तो सिलेबस हमारा क्या होने वाला है। सिलेबस से पहले हम ये वाला डाउट क्लियर कर देते हैं, फिर हम पोर्टल पे चलते हैं, मैं आपको पूरा सिलेबस समझा दूंगा एक ही बार में। Commerce students eligible for admission, तो यस कॉमर्स स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल हैं, बायो वाले स्टूडेंट्स, ह्यूमैनिटीज वाले स्टूडेंट्स, आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स, सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल है। बस यहाँ पे इन्होंने क्राइटेरिया रखी है कि आप अगर 12th पास हैं then यहाँ पे आप एलिजिबल हैं इस डिग्री के लिए। माइनर डिग्री है तो माइनर डिग्री के लिए आप एलिजिबल है अगर आप बस 12th पास हैं then, okay. तो आइए चलिए हम अपने सिलेबस वाले पार्ट को देख लेते हैं। आइए मैं आपको सिलेबस दिखा देता हूँ इस प्रोग्राम का। सिलेबस वाला पार्ट आपका शायद इस वाले में था, ये रहा आपका सिलेबस। तो आइए मैं आपको सिलेबस दिखा देता हूँ। सिलेबस में ही एंट्रेंस के सारी चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। आपको ये टोटल टाइम 60 मिनट्स के देंगे, टोटल क्वेश्चन आपके 45 क्वेश्चंस आएंगे, टोटल सेक्शंस आपके 4 सेक्शंस रहेंगे और मैक्सिमम आपके 240 मार्क्स रहेंगे। तो I think आपको टेस्ट की ये सारी डिटेल्स तो क्लियर हो गई हैं।
कि आपके 60 मिनट्स का आपको टाइम मिलेगा, जिसमें कि आपको 45 क्वेश्चंस करने होंगे। उसमें आपके 4 सेक्शंस होंगे और आपके 240 मार्क्स के सारे क्वेश्चंस होंगे। अब आइए हम सिलेबस की बात कर लेते हैं। तो सिलेबस आपका कॉग्निटिव एबिलिटी आएगा जो कि आपका 20 मार्क्स का आएगा, फिर अटेंशन टू डिटेल्स आएगा, then आपका वर्बल एबिलिटी आएगा, then आपका कम्युनिकेशन स्किल्स आएगा। ये सारे 20-20 मार्क्स के हैं, 20 20 40 50 60 70 80। ओके, टोटल ये आपके 80 मार्क्स के होंगे और आपको इसके लिए 10 मिनट्स मिलेंगे, इसके लिए भी 10 मिनट्स, इसके लिए भी 10 मिनट्स और इसके लिए भी 10 मिनट्स। तो आपको ए बी सी और डी इन चारों के लिए 10-10 मिनट्स मिलेंगे। 15 क्वेश्चंस आपकी कॉग्निटिव एबिलिटी के आएंगे, then आपके अटेंशन टू डिटेल्स के 15 क्वेश्चन आएंगे, वर्बल एबिलिटी के भी आपके 15 क्वेश्चन आएंगे और आपके कम्युनिकेशन स्किल्स के भी 15 क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पे थोड़ा सा मार्क्स का अलग अलग है। अगर आप इसके एक क्वेश्चन सही करते हैं कॉग्निटिव एबिलिटी के, अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको 4 मार्क्स मिलेगा। इनकरेक्ट क्वेश्चन पे आपके कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आप अटेंशन टू डिटेल्स के एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको 1.5 मार्क्स मिलेगा। अगर आप वर्बल एबिलिटी के एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको 3 मार्क्स मिलेंगे और वहीं आप अगर कम्युनिकेशन स्किल के एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपको 5 मार्क्स मिलेंगे। ओके, आइए हम सिलेबस को एक बार ब्रीफली देख लेते हैं। कॉग्निटिव एबिलिटी का आपका जो सिलेबस रहेगा वो आपका फर्स्ट रहेगा लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग में आपके clock, angle between an hour and minute hand, mirror time, ये सारे आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं। लॉस गेन इन टाइम, ये सारे आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो बेसिकली आप समझ सकते हैं कि आपने 10th level तक जो भी पढ़ाई की है क्लॉक से रिलेटेड, एंगल हैंड से रिलेटेड, ओके, लॉस और गेन से रिलेटेड, आपकी यही सारी चीजें इसमें पूछी जाने वाली हैं। Then आपके सेकंड वाले में आपका कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, find odd days, find year in leap year, okay, find days करके जो आपके क्वेश्चंस आते हैं, ये आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं। Then आपका थर्ड पार्ट में आपका ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन आएंगे। इसमें आपसे पूछ लिया जाता है कि मैं कैसे बताऊं, लेकिन ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे आपके ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पे आप इसकी भी अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। अगर आपने Cuet की तैयारी की है, Cuet की अगर आपने तैयारी की है जनरल टेस्ट की, तब आप ये सारे क्वेश्चंस कर ले जाएंगे। ओके, फिर आपके डायरेक्शंस वाले क्वेश्चन आते हैं जिसमें आप पाइथागोरस थ्योरम, शैडो, हर चीज यूज कर सकते हैं। लॉजिकल डिडक्शन के आपके क्वेश्चन आते हैं, कॉज एंड इफेक्ट के आते हैं, क्यूब्स के आते हैं। ओके, तो आप ये देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चंस हैं, पूरी डेटा सफिशिएंसी के हैं, डिकोडिंग इनकोडिंग के हैं, ओके, अरेंजमेंट्स के आपके क्वेश्चन है। Then second part पे अगर हम आते हैं क्वांटिटेटिव एबिलिटी पे, तो आपके LCM, HCF, ratio, proportion, mixture and alligation, partnership, percentage, profit and loss, interest, average time and distance, train, ये सब आपके क्वेश्चंस आते हैं इसमें। ओके, तो बेसिकली आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें आपके मैथ के क्वेश्चन आने वाले हैं। सेकंड पार्ट में आपके मैथ्स के क्वेश्चन आएंगे। फर्स्ट पार्ट में आपकी लॉजिकल थिंकिंग रहने वाली है। ओके, अटेंशन टू डिटेल्स में आपके काउंट आएंगे, सीक्वेंस आएंगे, सीक्वेंस आपको दिया रहेगा, आपको वो सीक्वेंस पूरा मेंटेन करना रहता है, मतलब सीक्वेंस कुछ दे देता है, बीच के फाइंड मिसिंग वाले नंबर को आपको फाइंड करना रहता है। ऐसी कुछ क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं अटेंशन टू डिटेल्स में। ओके, वर्बल एबिलिटी में आपका इंग्लिश आने वाला है, इंग्लिश में आपका ग्रामर आएगा, स्पेलिंग आएगा, वोकेबुलरी आएगा, ओके, सिनोनिम्स एंटोनिम्स आएगा आपके, आइडियम्स एंड फ्रेजेस भी आएंगे। ये सारी चीजें आपकी वर्बल एबिलिटी में आएगी। और एट लास्ट हमारी कम्युनिकेशन स्किल में in this section you will require to record a video on a random question asked to you. तो आपको आपसे ये एक रैंडम क्वेश्चन पूछेंगे, आपको उसकी वीडियो रिकॉर्ड करनी होगी और इन्हें इनके मेल पे सेंड करना होगा। ओके, तो कम्युनिकेशन स्किल्स वाला थोड़ा सा पार्ट टफ हो जाता है। अगर आप कैमरा के आगे कैमरा अगर आप फेस करने से घबराते हैं then आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो जाएगा। ओके, और सेकंड वाले पार्ट में you will be provided with a preparation time to think the question and record the time for your response. जैसे कि आपको पहले ये क्वेश्चन दे देंगे, फिर आपको थोड़ा सा टाइम देंगे, फॉर एग्जाम्पल आपको आधे घंटे दे दिए, आधे घंटे में आपको रिकॉर्ड करके अपने रेस्पॉन्स को इनको सेंड करना पड़ेगा। Okay, Your preparation time will start when you start the section and recording time will start once preparation time is over. तो आपको ये प्रिपरेशन के लिए भी थोड़ा सा टाइम देंगे, जैसे कि आपको किसी चीज़ पे एक टॉपिक दे दिया, जैसे इंडिया पे ही आपको बोलने को एक टॉपिक इन्होंने दे दिया, आपको प्रिपरेशन के लिए 2 से 3 मिनट वो दे देंगे। प्रिपरेशन के बाद आपको उस टॉपिक पे बोलना होगा, रिकॉर्ड करना होगा, रिकॉर्ड करके इन्हें सेंड करना होगा। तो I think आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, आपको सारे टेस्ट के सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, आपके टेस्ट में क्या क्या चीज़ें आने वाली हैं। ओके, एक बार और मैं आपको बता दूं, टोटल टाइम आपको 60 मिनट्स का मिलेगा, टोटल क्वेश्चंस आपके 45 रहेंगे, टोटल सेक्शंस आपके 4 रहेंगे और मैक्सिमम मार्क्स आपके 240 रहेंगे। ओके भाई, चलिए अब हम देख लेते हैं आगे के भी हमें क्वेश्चंस देखने हैं, तो आगे के भी हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। ये सारी चीज़ें हमारी क्लियर हो गई हैं। ये हमारी लास्ट स्लाइड है, लास्ट स्लाइड्स के भी हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। Total number of questions and time duration ये मैंने आपको बता दिया, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बता दिया, टाइम ड्यूरेशन भी मैंने आपको बता दिया, 60 मिनट का आपका टाइम ड्यूरेशन रहेगा क्वालिफायर्स का, और सिलेबस भी मैंने आपको समझा दिया है। तो I think अगर आपने नहीं देखा होगा तो आप एक बार फिर से बैक करके देख लीजिएगा। Okay, can we attend the events and fest? तो यस you can attend. आप यहाँ पे जाके फेस्ट अटेंड कर सकते हैं, इवेंट्स अटेंड कर सकते हैं, कल्चरल फेस्ट, स्पोर्ट्स फेस्ट, आप यहाँ पे जाके लाइब्रेरी भी, मतलब लाइब्रेरी के अंदर भी जा सकते हैं अगर आपके पास आईडी कार्ड है then. और यहाँ पे आप कैंपस को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो आप यहाँ के कल्चरल फेस्ट, कैंपस एक्सप्लोर और यहाँ पे जो भी इवेंट्स होते हैं सारी चीज़ें आप अटेंड कर सकते हैं। आपको कॉन्वोकेशन भी यहीं पे होगा। ओके, यहाँ यहीं पे कहाँ, मतलब आपका iit guwahati में ही होगा। तो I think आपको ये सारी चीज़ भी क्लियर हो गई होगी।
Is this course worth it? It's not a scam और फ्रॉड। ये वाली चीजें बहुत आई थी कमेंट सेक्शन में भी, और 2-3 लोगों ने मुझे डीएम करके भी पूछा तो भैया ये स्कैम तो नहीं ना, ये फ्रॉड तो नहीं ना। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये iit guwahati और मसाई स्कूल का कोलैबोरेटेड कोर्स है, तो ये आपका बिल्कुल स्कैम और फ्रॉड नहीं है। और रही बात is this course worth it और नॉट, तो अगर आपने इस कोर्स में अच्छे से पढ़ाई की और इनकी जो एक एलिजिबिलिटी है 70% वाली, अगर आपने उस एलिजिबिलिटी को क्लियर किया और अपने स्किल्स अच्छे से गेन किए, then आपकी जॉब एश्योरेंस तो 100% यहाँ पे ये दे रहे हैं, तो जॉब आपकी पक्का से लग जाएगी। और अगर जॉब नहीं लगती है तो ये आपको रिफंड पॉलिसी भी दे रहे हैं। तो ये कोर्स वर्थ it है, बट इसकी थोड़ी सी फीस ज़्यादा है, तो अगर आप इस फीस में सस्टेन कर पा रहे हैं then go for it, okay. तो ये आप इस कोर्स के लिए जा सकते हैं, वर्थ it आपका ये कोर्स होने वाला है। बट यही है, आपको अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि एक ईयर का ये टाइम दे रहे हैं और 70% मार्क्स आपको लाने होंगे कैसे भी करके। और स्किल्स पे अपने आप जैसे ही वर्क करेंगे, क्योंकि ये स्किल बेस्ड कोर्स है, स्किल्स के लिए ये iit guwahati और मसाई स्कूल वालों ने ये कोर्स निकाला है, जॉब ओरिएंटेड कोर्स है, तो ये वर्थ it course होने वाला है आपका, ओके। तो अगर कोई भी पूछता है is this course worth it, तो यस, ये कोर्स आपका वर्थ it है। अगर आपको जॉब चाहिए, अगर आपको जॉब की बहुत नीड है, आपके पास स्किल्स हैं, आप एकदम पढ़ना अच्छे से चाह रहे हैं, then आपके लिए एक कोर्स है, आप इस कोर्स में जा सकते हैं, ये कोई स्कैम और फ्रॉड नहीं है, ओके। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, क्योंकि यहाँ पे खत्म हो गए हैं सारे क्वेश्चंस हमारे। अगर इसके अलावा, क्योंकि मैंने यहाँ पे 12 से 15 क्वेश्चंस कवर कर दिए हैं, अगर इसके अलावा भी आपके कोई डाउट्स आते हैं तो आप आगे कमेंट सेक्शन, इंस्टा या लिंक्डइन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे उसका आंसर कर दूंगा, ओके। और अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप हमारा ज्वाइन नहीं किया है डिस्कशन वाला, तो आप जाके व्हाट्सएप डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपकी क्वेरीज बहुत ईजिली क्लियर हो जाएंगे। तो I think आपको ये सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर इन डाउट्स में भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में आके मुझसे पूछ सकते हैं, और इसके अलावा भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तब भी आप आगे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे उसका आंसर कर दूंगा, ओके। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.